Hey guys, welcome to Pharma sansaar. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pharmaceutical chemistry से। तो आपका इंतज़ार ख़त्म हुआ, आप लोगों की बहुत डिमांड थी कि मैं IUPAC नेमिंग पे वीडियो बनाकर लाऊं आपके लिए। तो हेयर इज़ द वीडियो. आप यहाँ पर अपना टेस्ट जरूर लगाएं अगर आपकी pharmaceutical chemistry की प्रिपरेशंस हैं। अगर नहीं है तो यहाँ पर से इम्पोर्टेंट इन ड्रग को ज़रूर याद कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। जो भी वीडियो में जितने भी IUPAC नेम होंगे आपको याद होने चाहिए ये। बाकी इनको इनको छोड़ करके और भी IUPAC बहुत सारी ड्रग हैं जिनके IUPAC नेम हमें याद करने हैं, इस पे वीडियो लेकर आऊँगी, लेकिन ये बिल्कुल इसमें जितने भी डिस्कस करेंगे हम उनको याद जरूर कर लें। केमिकली डैप्सोन इज, डैप्सोन आपको पता है एंटी माइक्रोबियल एजेंट है। तो यहाँ पर ऑप्शंस हैं four four di amino di phenyl sulphone, four one four di amino di methyl sulphone, three four di amino di ethyl sulphone या फिर four four di amino di phenyl dapsone. तो जो हमारे पास डैप्सोन है एंटीमाइक्रोबियल, आपको याद रखना है इसका IUPAC नेम ज़्यादा नहीं याद रखना आपको, फोर फोर आपको याद रखना है डैप्सोन फोर फोर, इसमें di amino and di phenyl sulphone, ठीक है, डा डी ए डी पी और एस, यही याद रखना है आपको। अगर याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, एकदम से याद आ जाएगा आपको कि डैप्सोन हमने पढ़ा था four four di amino diphenyl sulphone. So next है केमिकली कैफीन इज, कैफीन क्या है केमिकली, तो one three tri methyl xanthine, three seven dimethyl xanthine and one three seven tri methyl, this is tri methyl है, one three seven tri methyl xanthine और ये सभी। तो देखिए यहाँ पर कैफीन के लिए फॉर्मूला रहता है, कैफीन यहाँ पर है, कैफीन तीन चीज़ें हैं, आपको तीनों में से पूछा जा सकता है। कैफीन, थियोफाइलिन, यहाँ पर हम तीनों को कवर कर लेंगे, थियोब्रोमिन, यहाँ से तीन IUPAC नेम आपको याद हो जाएंगे, बहुत इजी है क्योंकि कैफीन का जो रहता है वो IUPAC नेम रहता है one three seven tri methyl xanthine. Then theophylline, theophylline के लिए पहले दो उठा लीजिए बस, वन थ्री, ये तो तीन थे तो ट्राई हुआ, ये दो हैं तो क्या होगा di methyl xanthine. Now theobromine, bromine last में है, इसके लिए अगले दो ले लीजिए। थियोब्रोमिन के लिए हम ले लेंगे three seven di methyl xanthine. तो यहाँ से हमारे पास तीन कंप्लीट हो गए, तीनों हो गए केमिकली। अगर पूछ लिया गया हमारे पास थियोफाइलिन तो हम लिख देंगे one three di methyl xanthine, हम उस पर राइट क्लिक करेंगे। थियोब्रोमिन अगर होगा तो हम थ्री सेवन ले लेंगे। कैफीन है तो one three seven tri, tri di मत, यहाँ पर गलती से डाई लिखा गया, ट्राई मिथाइल जेंथिन है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके लिए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल जो सही हो जाएगा, यहाँ पर ट्राई है, ट्राई मिथाइल जेंथिन, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसके लिए बिल्कुल सही हो जाएगा।
केमिकली फ्यूरोसामाइड इज, तो फ्यूरोसामाइड क्या है केमिकली? तो ये लास्ट ईयर जो एग्ज़ाम हुआ था फार्मासिस्ट का, hpssc_pharmacist का, तो उसमें भी पूछा गया है फ्यूरोसामाइड केमिकली क्या है। ऑप्शंस देखते हैं, चलिए। Four fluoro N furfuryl five sulfamoyl anthranilic acid, four fluoro N pyridyl five sulfamoyl anthranilic acid, four chloro N furfuryl five sulfamoyl anthranilic acid. तो जो इसका सही जवाब है, इसमें फ्लोरो नहीं आएगा अगर फ्यूरोसामाइड आप लोगों को कि फ्लोरो फ्लोरो, इसमें है option number third four chloro N furfuryl five sulfamoyl anthranilic acid. तो ये बहुत आसान है, फाइव फोर फ्लोरो है, फोर क्लोरो होगा इसके अंदर, N furfuryl five sulfamoyl anthranilic acid. तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसके लिए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। केमिकली फिनोबार्बिटोन इज, फिनोबार्बिटोन क्या है केमिकली, यहाँ पर ऑप्शंस हैं, आइए देखते हैं। Five methyl five phenyl barbituric acid, यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके अपना जो है बिल्कुल दिमाग लगा सकते हो, टेस्ट लगा सकते हो। Five methyl ethyl barbituric acid, इसमें लास्ट तक बने रहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ड्रग्स जो है इस वीडियो में डिस्कस होने वाली हैं। Five ethyl five phenyl barbituric acid, three methyl five phenyl barbituric acid. तो फिनोबार्बिटोन यहाँ पर क्या है आपको ये बताना है। ऑप्शंस में फाइव मिथाइल, क्या फाइव फिनाइल बार्बिट्यूरिक एसिड है, five methyl ethyl barbituric acid है, five ethyl five phenyl barbituric acid है। तो यहाँ पर जो इसके लिए सही जवाब है वो है, आपको कैसे याद रहेगा, फिनोबार्बिटोन, इसमें एक तो आएगा आपके पास फिनाइल ग्रुप, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसके पास five ethyl five phenyl five five P barbituric acid इसका जो है सही जवाब आएगा option number third. Next is chemically barbitone is. अब हमारे पास आ गया बार्बिटोन। हमने बारबी, फिनोबार्बिटोन में देखा कि उसमें five ethyl five phenyl barbituric acid था, जो कि यहाँ पर five ethyl five phenyl barbituric acid था। फिर अब प्लेन बार्बिटोन की बात हो रही है, तो बार्बिटोन में ऑप्शंस हैं, यहाँ देखते हैं। Five five diphenyl barbituric acid, five five di ethyl barbituric acid, one five diphenyl barbituric acid, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही जवाब है वो है हमारे पास सिर्फ क्या हो जाएगा, वहाँ पर फाइव इथाइल था, फाइव फिनाइल था, क्योंकि फिनोबार्बिटोन था। यहाँ पर क्या है हमारे पास, यहाँ पर हमारे पास क्या है फाइव फाइव डाईफिनाइल, यहाँ पर इसका हो जाएगा five five di ethyl बार्बिट्यूरिक एसिड। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसके लिए बिल्कुल सही हो जाएगा, five five di ethyl barbituric acid. Simple यहाँ पर वहाँ पर हमारे पास क्योंकि फिनो था तो हमारा फिनो लग, फिनोल फिनाइल लगा था वहाँ पर, फाइव फिनाइल लगा था। यहाँ पर फिनोबार्बिटोट नहीं, प्लेन बार्बिटोन है, तो सिर्फ सिंपल फाइव फाइव डाई इथाइल और बार्बिट्यूरिक एसिड, सिंपल डी ई लगेगा, ठीक है। तो सिंपल डी ई इसमें हो जाएगा, उसमें आपका इथाइल भी था फिनाइल भी था, लेकिन यहाँ पर डाई दो इथाइल आ जाएंगे, फिनाइल की जगह दो इथाइल ही लग जाएंगे, यहाँ डाई इथाइल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसके लिए क्या हो जाएगा, option number second five five di ethyl barbituric acid. Chemically metronidazole is, तो यहाँ पर मेट्रोनिडाजोल भी जो है ये 2018 के क्वेश्चन जो आया था उसमें रिपीट हुआ है, उस उसी से उठाया गया है। 2018 में भी पूछा गया है कि मेट्रोनिडाजोल केमिकली क्या है, तो हम इसे देख लेते हैं। One three methyl five nitro imidazole one yl ethanol, या फिर two three methyl five nitro imidazole one yl ethanol, one three ethyl five nitro imidazole one yl ethanol, या फिर two two methyl five nitro imidazole one yl ethanol. तो इसके लिए जो सही जवाब हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, two two methyl five nitro imidazole one yl ethanol, इसके लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं केमिकली बेंजोकेन इज. बेंजोकेन यहाँ पर केमिकली क्या है, तो ऑप्शंस हैं ethyl P amino benzoate, methyl P amino benzoate, ethyl N amino benzoate, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बेंजोकेन के लिए जो फॉर्मूला है यहाँ पर जो सही है इसमें ऑप्शन वो है आपका ethyl P amino benzoate. Benzocaine में आपका सिंपल है इथाइल पी अमाइनो बेंजोएट, ठीक है, बेंजोकेन से बेंजोएट। <clears throat> नेक्स्ट है केमिकली प्रोकेन इज. प्रोकेन क्या है यहाँ पर chemically, this is the last one. तो केमिकली प्रोकेन यहाँ पर हमने बात की है बेंजोकेन की, और प्रो नेक्स्ट है प्रोकेन। ऑप्शंस हैं two di ethyl amine ethyl P amino benzoate, two di phenyl amine ethyl P amino benzoate, या फिर one ethyl amine ethyl P amino benzoate. <clears throat> तो यहाँ पर जो आपका प्रोकेन है, प्रोकेन आपका simple two di ethyl amine ethyl P benzoate है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसके लिए क्या हो जाएगा, option di ethyl amine ethyl P benzoate. तो यहाँ पर इथाइल पी अमाइनो बेंजोएट तो हमारे पास किसका था, बेंजोकेन का। इथाइल पी अमाइनो बेंजोएट हमारे पास बेंजोकेन का था, लेकिन प्रोकेन के लिए सिंपल क्या ऐड हुआ, टू डाई इथाइल अमाइन, दो इथाइल अमाइन ऐड हुए तो बन गया प्रोकेन। और अगर लिग्नोकेन की बात करेंगे तो दो आपके di ethyl amine two and six acetoxylide इसका बन जाएगा आपके लिग्नोकेन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसके लिए two di Ethylamine ethyl P benzoate, जिसमें से कि आपका जो इथाइल पी एमाइनो बेंजोएट है वो आपका बेंजोकेन का है। अगर प्रोकेन लग गया सिंपल तो टू डाइथाइलामाइन लग जाएगा इसके। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। और भी हम IUPAC name पे बात करेंगे, तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you so much, keep learning, keep shining guys.